नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा नया शो धरती से शिखर तक। जैसा कि आपको पता है कि हम इस शो में आपसे मिलवाएंगे नई नई शख्सियतों से, नए नए लोगों से जिन्होंने अपनी मेहनत और लगन से एक मुकाम हासिल किया है।
दोबारा
और इस शो की आज पहली कड़ी में हम आपसे मिलवाने जा रहे हैं बहुत ही बेहतरीन कोरियोग्राफर, डांस डायरेक्टर और एक्टर हिमांशु chauhan जी से। आइए देखते हैं हिमांशु chauhan जी की जीवन की एक झलक। शो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
हिमांशु जी, हमारे दर्शकों को अपने बारे में थोड़ा बताएं कि आप कहाँ से हैं और आपकी शिक्षा दीक्षा कहाँ से हुई।
मैं उत्तर प्रदेश ज़िला के एक छोटे से गांव ग्राम हादकपुर का रहने वाला हूं और मेरी शिक्षा एक टेंथ क्लास तक गवर्नमेंट स्कूल में हुई है। उसके बाद ग्रेजुएशन मैंने कानपुर यूनिवर्सिटी से कंप्लीट की है। जी।
जी, तो आपने ग्रेजुएशन किस विषय में प्राप्त की है?
ग्रेजुएशन मैंने बायोलॉजी से की है, साइंस बायोलॉजी से।
जी, तो जैसा कि आप दर्शकों आपको पता है कि इन्होंने साइंस बायोलॉजी से ग्रेजुएशन की है, तो फिर हिमांशु जी ये डांस एक्टिंग ये कैसे आपके अंदर आया?
जी।
क्या ऐसी कोई घटना हुई, किसी से कोई प्रेरणा मिली कि आपने डांसिंग सीखना शुरू किया और कोरियोग्राफी वगैरह कर की आपने?
देखिए sharma जी, क्या हुआ कि करनी तो पढ़ाई थी, इंटरेस्ट पढ़ाई में बहुत था, लेकिन उस दौरान हमारी एक एक लड़की थी, हमारी उससे मुलाकात हुई और हमें वो पसंद थी और हमारे किसी कारणवश हमारे एग्ज़ाम छूट गए, जिस वजह से हमें एग्ज़ाम घर वाले बहुत स्ट्रिक्ट थे तो घर वालों को बता नहीं सकते थे कि एग्ज़ाम छूटे।
जी। जी। जी।
तो उस दौरान उस लड़की ने हमसे कहा कि अगर तू मेरे को रेमो सर के ऑटोग्राफ ला के देता है तो मैं तेरे को हाँ बोल दूंगी। बस क्या था, छोटे बच्चे थे और नॉलेज थी नहीं, बस सोचा कि पढ़ाई तो छूट गई है, यही काम कर लेते हैं।
जी।
तो उसके बाद बस
वैसे भी आपकी लुकिंग रेमो सर से मिलती जुलती है, तो फिर क्या हुआ आगे?
अरे सर, तो ब, बस फिर वहाँ से मैंने ऑडिशन दिया और सिलेक्शन हो गया और वहाँ से फिर मेरी जर्नी स्टार्ट हुई टीचिंग की और मैंने वहाँ लगभग आठ महीने मैंने उनके अंडर में ट्रेनिंग ली है और वहीं से मेरा जो है डांस का कैरियर मेरा स्टार्ट हुआ। जी।
जी, तो आपने रेमो सर के इंस्टीट्यूट से ट्रेनिंग ली है और क्या कभी आप रेमो सर से मिले?
जी। जी बिल्कुल, अगर रेमो सर के इंस्टीट्यूट से ट्रेनिंग ली है तो वहाँ पे क्या सीन होता था कि वीक में एक क्लास रेमो सर का होता था और वो एक दिन आते थे, बाकी टाइम उनके असिस्टेंट वगैरह मतलब वहाँ पे हमें ट्रेन करते थे।
जी, तो रेमो सर से ट्रेनिंग लेने के बाद फिर आप कभी मुंबई गए?
जी बिल्कुल, ट्रेनिंग ली और उसके बाद फिर मुंबई की जन जर्नी स्टार्ट हुई।
जी।
मुंबई गए और पता नहीं था, फर्स्ट टाइम गए थे तो कैसे वहाँ मैनेज करना है, क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या कहाँ सोएंगे, कुछ कुछ मालूम नहीं था। तो उस दौरान मेरा एक दोस्त हुआ करता था, आज भी है वो दोस्त मेरा, हमेशा ऐसे टाइम में मेरे साथ रहा है। और I hope कि हर इंसान की ज़िंदगी में एक ऐसा शख्स होता है जो उसके साथ हर परिस्थिति में होता है।
जी।
तो वो दोस्त मेरा अगर वो नहीं होता तो शायद मैं इतना नहीं कर पाता, और उस दोस्त की वजह से मैं मुंबई में स्ट्रगल कर पाया। लेकिन स्ट्रगल का जो जो एक्सपीरियंस था वो बहुत गंदा था, बहुत ही गंदा था। मतलब उस एक्सपीरियंस ने मुझे इतना मजबूत करा, उसे इतना मजबूत किया कि आज मैं इस जगह हूँ। और
तो थोड़ा हम अ, हमारे दर्शकों को बताएं कि मुंबई में कैसे स्ट्रगल करते हैं लोग। ब- एक कहते हैं कि दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, लेकिन जब वहाँ पास जाते हैं तो पता चलता है कि यहाँ पर कितनी मेहनत है, किस तरह से वहाँ पे व्यवहार किया जाता है या किस तरह से लोग अपनी मेहनत करते हैं।
जी।
तो आपके साथ क्या हुआ, थोड़ा सा एक स- हमें शॉर्ट में बताएं।
देखिए, मेहनत तो हर जगह है, आप कोई भी काम करोगे मेहनत हर जगह है।
जी।
लेकिन क्या होता है कि जब हम किसी नई जगह जाते हैं या कहीं नई जर्नी स्टार्ट होती है किसी भी नई चीज़ में, तो उस दौरान थोड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो वैसा ही था हमारा वो सीन कि जब हम मुंबई गए, हमें पता नहीं था कहाँ रहना है, पैसे जेब में नहीं थे, फाइनेंशियली कुछ भी नहीं था। तो कुछ दिन हमने, हमारे पास पाँच सौ रुपये थे जब हम फर्स्ट टाइम मुंबई गए थे, और मैं और मेरा दोस्त दोनों वहाँ पे स्ट्रगल कर रहे थे। रहने के लिए कहीं अरेंजमेंट नहीं हुआ, जो फ्रेंड्स वगैरह थे सबने हाथ खड़े कर दिए, कोई बोला बाहर हूँ, कोई ये, सबके एक्सक्यूज़ थे। तो फिर सोचा कि हमने क्या करें, या तो घर चलते हैं वापस।
जी।
लेकिन हमने सोचा जब आए हैं तो कुछ करके ही जाना है, कुछ सीख के तो जाएंगे एटलीस्ट, अगर कुछ नहीं भी करते हैं तो। फिर हमने सोचा कि चलो खा सोने का देखते हैं बाद में क्या होगा। तो हम जाते थे, पूरा दिन स्ट्रगल करते थे, ऑडिशंस देते थे, बाहर ट्राई करते थे, और शाम को आके हम एक वहाँ पे ग्राउंड था, वो ग्राउंड में आके हम सो जाते थे। तो ये डेली हमारा चलता रहा चार पाँच दिन। जब हमारे पास पैसे बचे ही नहीं, उसके बाद हमारी स्थिति बहुत ख़राब हो गई कि अब कुछ नहीं है, अब कुछ कर नहीं सकते हैं। तब हम फिर वापस अपने होम टाउन की तरफ दौड़े कि चलो अब घर ही याद आ रहा है और कुछ नहीं कर सकते हैं। तो जी
हिमांशु जी, मुंबई में स्ट्रगल करने के बाद फिर आगे की जर्नी कैसे की आपने?
देखिए, मुंबई से जब आए तो हमने एक चीज़ सीखी कि सबसे पहले आपके पास फाइनेंशियली सपोर्ट होना ज़रूरी है कुछ भी काम करने के लिए।
जी बिल्कुल।
तो उसके बाद फाइनेंशियली अब किया क्या जाए, हमें ये थोड़ा हमारे माइंड में सवाल था कि अब करें क्या।
जी।
तो हमने सोचा जॉब करते हैं कहीं। अब जॉब उस टाइम एजुकेशन कंप्लीट नहीं हुई थी, ग्रेजुएशन हुई नहीं थी, तो कहाँ जॉब करनी है, कोई ट्वेल्थ बेस को कोई नहीं देता। तो उसके बाद फिर हमने सोचा डांसिंग करते हैं, कुछ टाइम बैकग्राउंड डांसिंग करते हैं। तो उसके बाद भी हम क्रू ज्वाइन किया, ये सब करते रहे। तो लेकिन वो जो सेविंग्स होनी थी, जो हमें मुंबई काम आनी थी, वो सेविंग्स नहीं कर पाए। वो उससे ये था कि हम एक जगह स्टे कर सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं, that's it, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो भटकते रहे, मतलब तीन चार साल बहुत भटके कि कभी हैदराबाद, कभी दिल्ली, कभी हिमाचल, कभी राजस्थान, कभी मुंबई। तो ये सिलसिला हमारा कंटिन्यू चलता रहा। बट जो एक प्रॉपर एक जो सपोर्ट चाहिए था, एक बैकअप जो चाहिए था, वो नहीं हो पाया तीन चार साल।
कितने वर्ष संघर्ष किया आपने?
देखिए, मुझे सात साल हो गए हैं और सात साल में पाँच साल या चार साल मैंने बहुत स्ट्रगल किया, मतलब। और इन चार साल में मेरे साथ मेरा दोस्त रहा, चार साल स्ट्रगल उसने मेरे साथ बराबर किया। अगर शायद मैं अकेला होता तो मैं नहीं कर पाता और छोड़ देता, क्योंकि घर वालों का बहुत प्रेशर था कि छोड़ दे, कुछ नहीं रखा है, तुझ जैसे बहुत लोग हैं और हमारे पास कोई बैक बैकअप नहीं है या हम कोई फिल्मी बैकग्राउंड से नहीं है। बट वो एक था, जिद थी कि पढ़ाई छोड़ी है और अब छोड़ी है तो अब करेंगे, बस चल दिए।
हिमांशु जी, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और उसके बाद हम जानेंगे कि आपकी सफलता की शुरुआत कैसे हुई।
जी।
बाद एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे शो में धरती से शिखर तक में, और आज आप मिल रहे हैं हमारे नए मेहमान से हिमांशु chauhan जी से। हिमांशु जी, आपकी सफलता की शुरुआत कैसे हुई, इसके बारे में बताएं।
सफलता की शुरुआत कुछ खास नहीं रही, क्योंकि उससे पहले इतना डिमोटिवेट हो चुके थे कि लग रहा था अब ये फील्ड छोड़ना पड़ेगा, कि हमने गलती करी है अभी फील्ड ज्वाइन करके।
जी।
बट सबसे पहला ब्रेक जो है वो सहारनपुर में मुझे एक स्कूल का फंक्शन कोरियोग्राफ करने के लिए मिला और वो फंक्शन किया। वो बहुत प्रॉब्लम्स थी उस वक्त भी कि पैसे नहीं थे, लेकिन भूखे रह के वो फंक्शन किया। बट वहाँ से मेरा जो है कैरियर स्टार्ट हुआ। उसके बाद वहीं पे एक सर थे करण chauhan, जिन्होंने मुझे एज एन असिस्टेंट कोरियोग्राफर अपना रखा और वहीं से मेरी जो है जर्नी स्टार्ट हुई। और पहली सैलरी मुझे सहारनपुर से ही मिली उनके अंडर से, वो थी सत्रह सौ इक्यावन रुपये, वो सैलरी मेरी पहली थी और उस टाइम बहुत खुशी हुई।
जी। जी।
जी।
तो सहारनपुर में आपने कोरियोग्राफी की शुरुआत की, तो उसके बाद फिर आपने अ, कोई प्रोजेक्ट या कोई और कार्य किया, उसके बारे में बताएं।
जी। जी, उसके बाद प्रोजेक्ट मैंने किया। सबसे पहले मैं हैदराबाद गया। हैदराबाद में लियो कंपनी एक थी, लियो फोनिक्स क्रू बंजारा हिल पे, तो मैंने वहाँ लगभग एक डेढ़ महीना काम किया।
जी।
और फिर मेरे को लगा कि मुझे शायद मेरा ट्रैक कुछ हो रहा है, क्योंकि मैं एज ए परफॉर्मर काम नहीं करना चाहता था, तो मैंने वहाँ से छोड़ा। और उसके बाद मुझे एक ऑफ़र आया एक राजस्थान से एक प्रोजेक्ट का, स्वच्छता सर्वेक्षण का।
जी।
तो फिर मैंने वो प्रोजेक्ट किया और वो प्रोजेक्ट करने के बाद मुझे बहुत पॉजिटिव वाइब्रेशंस आई कि शायद अब कुछ होगा। तो फिर वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई। उसके बाद एक से एक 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 प्रोजेक्ट मिलते गए।
जी। तो आपने बताया कि राजस्थान, आपने डूंगरपुर अ, जो अ, पूरे भारत में सबसे स्वच्छ शहर में जिसकी गिनती आती है, उसके स्वच्छता अभियान में अ, आपने उसकी एक गाना शूट किया जिसकी असिस्टेंट डायरेक्टर आप थे।
जी। जी। जी, टॉप में आता है। जी। जी। जी।
तो हम दर्शकों को उस गाने की एक बार झलक दिखाना चाहते हैं, तो आप देखते देखिए एक झलक।
जी।
निर्मल निर्मल कुछ गीत रचाने हैं हमको।
बनकर धारा बहना है हमको डगर डगर।
जी। तो इस गाने के बाद फिर आपको कोई और गाना आपने कोरियोग्राफ किया?
हाँ, इसके बाद उसी प्रोडक्शन हाउस का एक गाना और निकला जिसका नाम था यह है स्कूल लाइफ।
जी।
और वो कोई प्लान नहीं था, बस वो सडनली प्लान बना कि कुछ बच्चों के लिए करना है, क्योंकि हम जो जो स्ट्रगल करके हम आए हैं बाहर, तो हम चाह रहे थे कि जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं इस टाइप, इस लाइन में, आर्टिस्ट की लाइन में, तो उनको स्ट्रगल ना करना पड़े, इसलिए हमने सोचा कि उनके लिए एक बेस यहीं पे तैयार करते हैं, तो इसलिए हमने वो प्रोजेक्ट बनाया, यह है स्कूल लाइफ, और बहुत अच्छा रहा।
जी, दर्शकों को हम इसकी एक झलक दिखाना चाहते हैं कि जब आपने ये बहुत ही बढ़िया आपने गाना ये शूट किया है, यह है स्कूल लाइफ।
जी।
हर स्टूडेंट की लाइफ में कुछ ना कुछ घटित होता है उसकी स्कूल लाइफ में, तो उसकी पूरी स्टूडेंट लाइफ की एक गाना इन्होंने हिमांशु जी ने बनाया है, तो देखिए इसकी एक झलक।
जी।
हम्म, धीरे धीरे पन्नों की हम तो खोले खिड़कियां,
हो नए नए पोज में हम तो लेते सेल्फियां।
धीरे धीरे पन्नों की हम तो खोले खिड़कियां,
हो नए नए पोज में हम तो लेते सेल्फियां।
याद रहेंगी सब हमें बदमाशियां बदमाशियां।
दूसरों
हिमांशु जी, गाना तो बहुत आपने अच्छा सूट किया है और पहला वाला भी जो डूंगरपुर वाला गाना हमारे दर्शकों ने देखा, बहुत ही बेहतरीन आपने सूट किया है।
जी thank you. जी।
तो इसके अलावा आपने और कोई गाना शूट किया है या और?
जी, प्रोजेक्ट तो किए हैं। अभी उसके बाद जो मेरा प्रोजेक्ट था वो एक पंजाबी गाना था तेरी मड़क, जो कुलजीत हुंजन जी ने गाया था और बहुत ही अच्छा प्यारा सॉन्ग था। और वो मेरे लिए एक नया एक्सपीरियंस था क्योंकि वो पंजाबी सॉन्ग था और मैंने पंजाबी सिनेमा में सिर्फ जब मेरी स्टार्टिंग थी तब मैंने एक काम किया था एक प्रोजेक्ट में, एक मूवी थी है, है यही राज, और वो प्रोजेक्ट लगभग बीस दिन चल गए और उसके बाद वो शूटिंग बंद हो गई थी। उसके बाद प्रोजेक्ट बहुत मिले लेकिन वो प्रोजेक्ट चले नहीं, वो बंद हो गए किसी ना किसी टेक्निकल रीज़न की वजह से।
चलिए एक बार हम ये तेरी मड़क पंजाबी गाना जो आपने किया है उसकी एक झलक दर्शकों को दिखा दें, उसके बाद फिर हम मिलते हैं।
ਤੇਰੀ ਮੜਕ ਸੋਹਣੀ ਮੈਨੂੰ ਸੈਂਟੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਤੇਰੀ ਮੜਕ ਸੋਹਣੀ ਸੈਂਟੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਐਂਟੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਐਂਟੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਤੇਰਾ ਮੁਖ ਚੌਦਵੀਂ ਚੰਨ ਵਾਂਗੂ ਪਰਮਾਉਂਦਾ ਆ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਉੱਠਦੇ ਬਹਿੰਦੇ ਤੇਰਾ ਚੇਤਾ ਆਉਂਦਾ ਆ। ਹਾਏ, ਉੱਠਦੇ ਬਹਿੰਦੇ ਤੇਰਾ ਚੇਤਾ ਆਉਂਦਾ ਆ।
तो हिमांशु जी, पंजाबी सॉन्ग देखने के बाद तो हमें लगता है कि आपने और भी बहुत सारे गाने आपने कोरियोग्राफ किए हैं, लेकिन आपने एक्टिंग की शुरुआत कैसे की?
जी। एक्टिंग की शुरुआत कोई सोचा नहीं था, बस सडनली स्टार्ट हुआ, लोगों की motivation रही और मेरे गांव का बहुत बड़ा हाथ रहा क्योंकि गांव वाले सोचते थे कि वो सिर्फ एक नाम आता है वीडियो में और क्या करता है पता नहीं कुछ, तो इसलिए फिर उनको थोड़ा बाहर निकालने के लिए, उनको थोड़ा दिखाने के लिए कि यहाँ मैं काम करता हूँ, क्योंकि गांव में ये चीज़ें बहुत होती हैं, तो इसलिए फिर मैंने एक्टिंग ज्वाइन किया और मुझे इंटरेस्ट भी था, इसलिए एक्टिंग मैंने ज्वाइन किया।
जी। तो एक्टिंग में आपने शुरुआत कैसे, कहाँ से की है?
मैं अभी जाना तो वैसे मुंबई था मेरे को, लेकिन भगवान की कृपा रही कि वो प्रोजेक्ट मुझे यहीं मिल गया और अभी मैं एक वेब Series कर रहा हूँ जो बहुत जल्द आने वाली है, जिसका 80% शूट कंप्लीट हो चुका है, जिसका नाम है अधर्म यात्री।
अधर्म यात्री।
जी, उसको डायरेक्ट कर रहे हैं दीप किशन मीणा।
जी, तो उसमें आपका क्या रोल है?
उसमें मैं एक विलन का कैरेक्टर प्ले कर रहा हूँ और वो कैरेक्टर मुझे बहुत पसंद आया क्योंकि वो कहीं ना कहीं मैं चाहता था, मैं बचपन से उस टाइप का कैरेक्टर प्ले करना चाहता था। जी।
जी, तो और भी वेब सीरीज आपकी आने वाली हैं?
हाँ, अभी एक वेब सीरीज़ और मिली है मुझे, वो अभी मैं नाम नहीं ओपन कर सकता उसका, लेकिन राजस्थान में ही उसका शूट होना है और अभी नेक्स्ट थ्री या फोर डेज़ में मैं शूट के लिए जाने वाला हूँ।
जी, तो आप देख रहे हैं कि कैसे हिमांशु chauhan जी ने कोरियोग्राफी से शुरुआत करके डांस डायरेक्टिंग और एक्टिंग तक पहुंच गए हैं और एक्टिंग में आप विलन का रोल कर रहे हैं एक वेब सीरीज़ में।
जी।
इसके बाद और भी वेब सीरीज़ आपकी आने वाली हैं, कुछ गाने आपके आने वाले हैं और आगे हम आपकी बहुत सारी चीज़ें हम दे, देखने वाले हैं।
जी। जी जी जी। जी जी।
तो कौन-कौन से अपकमिंग आपके शूटिंग्स हैं अभी?
देखिए, अभी मेरा शेड्यूल बहुत बिजी है।
जी।
अभी मैं दो गाने अभी शूट करके आया हूँ और अभी एक वेब सीरीज़ और एक शॉर्ट मूवी के लिए मैं अभी जा रहा हूँ शूट के लिए और दो सॉन्ग और हैं और एक सॉन्ग पंजाब का वापस से मुझे मिला है जसविंदर कौर जी का और एक सॉन्ग और है। तो ऐसे करके बहुत अभी बिजी शेड्यूल है, बट देखते हैं, let's see क्या होता है।
जी। हिमांशु जी, आपकी बहुत संघर्ष भरी लाइफ आपने पीछे गुजारी है, तो आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी। देखिए नरेश जी, मैं संदेश यही देना चाहूँगा कि जो भी स्ट्रगलर है या जो भी अभी कैरियर चूज़ कर रहे हैं, तो मैं उनको यही मैसेज देना चाहूँगा कि डरे नहीं, कोई भी रास्ता जो है वो आसान नहीं होता है किसी भी फील्ड का।
जी।
आप मेहनत करो, आप यकीन रखो खुद पे और डेफिनेटली आप वो चीज़ पा लोगे एक दिन। तो और ये याद रखना हमेशा, हर एक इंसान की ज़िंदगी में एक ऐसा कॉमरेड, एक ऐसा उसका साथी होता है जो उसको सपोर्ट करता है। मेरी ज़िंदगी में बहुत कैरेक्टर ऐसे हैं जिन्होंने मुझे, जब मैं कमज़ोर पड़ा, उन्होंने मुझे सपोर्ट किया है। मैं उनका नाम लेना चाहूँगा, जैसे रणवीर सिंह जी हैं और जसविंदर कौर जी हैं, पृथ्वी है और, और भी बहुत लोग हैं जिन्होंने मुझे बहुत हर जगह मेरा सपोर्ट किया है। तो मैं उनको बहुत दिल से thank you बोलना चाहूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आप हमारे शो में आए और आपने हमारे दर्शकों को इतनी जानकारी दी और अपनी लाइफ से रूबरू कराया।
जी। जी।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया।
तो मित्रों, आपने देखा कि किस तरह से हिमांशु chauhan जी ने अपने संघर्ष भरी लाइफ को हमारे दर्शकों के सामने रखा, आपके समक्ष रखा। इसी तरह हम आने वाले समय में आपको नई नई हस्तियों से मिलवाएंगे, रूबरू कराएंगे और देखेंगे कि कैसे संघर्ष और मेहनत से सफलता के मुकाम को हासिल किया जा सकता है। देखते रहिए धरती से शिखर तक। नमस्कार।